नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आपके अपने एजूकेशन चैनल है जूटूबर देव पर तो दोस्तों अजमे रीजिन में डेड़ लाख विद्यारती अपने CBSE से समधित है और उसमें दोस्तों जो है वो बोर्ड एक्जाम्स का इंजार कर रहे हैं अब ये त सार रीजिन लेकिन राजस्तान मजमिर सबसे महत्मून राजनात सिंग जो है रक्सामंतरी उनकी अध्यक्सावाली समीती की बैठक में परीक्षाओं के आयोजन पर चर्चा में जो है चर्चाय कराई गई है अब एक जून को बिसका अधिकरित फैसला होगा इससे पहले स्क सिवार को दिलीम होई उचिस्तरी बैठक में सीबी एसी सहीत अर्धिकांस राजियों ने बारवी की परिक्साइं कराने पर सहमती जताई है अब विद्यार्थियों को बारवी की परिक्सा के फॉर्मेट का इंजार है परिक्सा कैसे और कहा होगी इस पर एक जो निरने होग क्या चीज़ें नहींगी कोर्स कितना सेलिबस कितना वो सारी बातें भी उसमें किलियर हो जाएंगी कब दोस्तों एक जून को अलागि बोर्ड जो है वो परिक्सा की संभावी तफदी 90 मिनट मान के चदर हैं तो इतना ज्यादा लंबा नहीं रखेंगे इसमें प्रमुक व बोर्ड एक्जाम जैसे मैंने कई सारे कंपिटिसन एक्जाम के जो वीडियो से उसमें बोला है कि जुलाई में बोर्ड एक्जाम होने की संभावना है और अगस्त में या जुलाई के लाश्ट में आपके जो कंपिटिसन एक्जाम है जो बाकी हैं उनके होने की संभावना दिखाई दे रही है दोस्तों माक्स अपलोड करने में जुटे हैं सीबीसी स्कूल सीबीसी से सम्मद स्कूलों ने दस्वी के विद्यारतियों के अंक पोर्टल पर अपलोड करना सुरू कर दिया है विद्यारतियों के माक्स 30 जून तक अपलोड करने होंगे जुलाई के पहल में दोस्तों बहुत अच्छी अपडेट है ये देखिए क्या है कि पिसले साल की तरह इस बार भी सी बीसी की जो सप्लिमेंटरी परिक्सा हैं उसमें थोड़ा समय लगेगा क्योंकि कोरोना की इस बार दूसरी लेहर थी दस वी बार वी में रिजर्ट के बाद विद्यारतियो उसे पूरा परिक्सा फॉर्म भरवाए जाएंगे आने वाले दो तीन महीनों में कोरोना संक्रमन की इस्ति भी बोर्ड देखेगा और उसके बाद जो है तकरीब बने ठाई लाक से ज़्यादा विद्यारति जो है वो पूरग परिक्सा बैटते हैं क्योंकि काफी टब भी सारे एक्जाम्स और इसमें दोस्तों बाद में अपडेट होगी तो अगर सितमर में पूरग परिक्सा और जॉलाई में आपके में 12 की बोर्ड परिक्सा कराई जा सकती है बाकि एक जून को फाइनल लिने होगा और उसमें फिर जो भी दोस्तों अपडेट आएगा तो मैं तक लेकर हाजिर हो जाओंगा वीडियो और कम्यूनिटी पोस्ट के मादिम से तब तक लिए दोस्तों धन्यवाद नमस्कार